नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपने फत्तर के टुकडे जेसी चट्टानू वाले एस्ट्रोइड के बारे में तो जरूर सुना होगा लेकिन क्या आपने कभी सोने के उलकापिंड के बारे में सुना है जी हाँ दोस्तों आपने सही सुना दरसल वेग्या निको को अंत्रिक्स म जिसके सिर्फ एक छोटे से टुकडे की कीमत खर्बो डॉलर हो सकती है तो आईए जानते हैं आज की इस वीडियो में हम नासा को मिले सोने के गोल्ड माइन एश्ट्रोइड के बारे में बात करेंगे आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन को प्रेस कर ले और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं दरसल दोस्तों नासा को अंत्रिक्स में एक बहुत बड़ा सोने का उलकापिंड मिला है इसमें सोने के अलावा चांदी और कई तरह के मूनलेवान खजाने मुझूद हैं वेग्यानिकों ने इस सोने के उलकापिंड का आकार 124 मिल बताया है जिससे आप समझ सकते हैं कि अगर वेग्यानिक इस सोने को धर्ती पर ले आये तो पूरी दुनिया के पास सोना हो सकता है वेग्यानिकों ने इस के बीट से सूरिय के चकर लगा रहा है नासा जल्द ही इस एस्ट्रोइड को प्रत्वी पर लाने के लिए एक मिशन तयार करेगी जिस मिशन का नाम सोला साई की मिशन होगा नासा का कहना है कि साल 2026 तक यह एस्ट्रोइड हमारी प्रत्वी के करीब पहुंच जाएगा वेग्यानिकों का यह मानना है कि जब हमारा सोलर सिस्टम बनकर तैयार हो रहा था तब यह एस्ट्रोइड किसी सूने के ग्रह से अलग होकर सूरिय के गुरुत्वा कर्शन बलके कारण मंगल और लेकिन दोस्तो अगर यह गौल्डन एसट्रोइड हमारी धर्ति पर आ जाता है तो सोने का भाव गिरकर लोहे के बराबर हो जाएगा मार्केटिंग सिस्टम पूरी طरह तबाह हो जाएगा मेटल मार्केट पूरी तरह से तहस नहस हो जाएगा कहीं लोग बेरोजगार भी हो सकते हैं दोस्तों आपको क्या लगता है क्या नासा को इस गोल्डन एस्ट्रोइड को धर्ती पर लाना चाहिए या नहीं कमेंट में जरूर बताएं दोस्तों इस वीडियो में आपको थोड़ा भी कुछ अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे चैनल के निचे एक लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा कर बेल आइकन के नोटिफिकेशन ओन कर ले वीडियो को लाश्ट तक देखने के लिए शुक्रिया सब्सक्राइब कर रह ना भूले